नमस्ते, आज हम अध्ययन करेंगे अमेरिका की संघीय व्यवस्था और उसके लक्षण। अमेरिका की संघीय व्यवस्था विश्वविख्यात है। सन सत्रह में तेरह राज्यों के मेल से अमेरिका का संयुक्त राज्य स्थापित किया गया और आज के समय इसमें पचास राज्य सम्मिलित है। संघात्मक सरकार उसे कहा जाता है जहाँ संविधान के द्वारा शक्तियाँ केंद्र तथा राज्यों में बटी हुई होती है। संविधान देश का सर्वोच्च कानून होता है, जो केंद्र तथा राज्यों में संवैधानिक झगड़ों का निर्णय करता है। संघात्मक शासन प्रणाली में दो तरह के शासन होते हैं, एक तो केंद्र का शासन तथा दूसरा प्रांतों का शासन, और इन दोनों शासनों का कार्य क्षेत्र, अधिकार क्षेत्र स्पष्ट रूप से सीमांकित रहता है। संयुक्त राज्य अमेरिका के संघ व्यवस्था के लक्षण। अमेरिकी संघीय व्यवस्था की विशेषताएँ या उसके लक्षण निम्न प्रकार या इस प्रकार से है। पहला, संविधान की सर्वोच्चता। अमेरिका का संविधान लिखित है तथा देश का सर्वोच्च कानून है। संविधान की सर्वोच्चता का उल्लेख अनुच्छेद छः में किया गया है और स्पष्ट रूप से रूप से कहा गया है कि जो भी कानून संविधान के विरुद्ध है, वे लागू नहीं हो सकेंगे। दूसरा, स्वतंत्र व सशक्त न्यायपालिका। शक्ति विभाजन की रक्षा के लिए तथा इस बात की रक्षा के लिए कि केंद्र का शासन राज्यों के अधिकारों का अतिक्रमण न कर ले, अमेरिका में सशक्त और निष्पक्ष सर्वोच्च न्यायालय द्वारा व्यवस्था की गई है। संवैधानिक विषयों पर सर्वोच्च न्यायालय का निर्णय अंतिम और मान्य है। तीसरा, दोहरी नागरिकता। अमेरिका में दोहरी नागरिकता पाई जाती है। प्रत्येक व्यक्ति संयुक्त राज्य अमेरिका का भी निवासी है और अपने राज्य का भी। चौथा, राज्यों के अपने संविधान। संघीय संविधान में केवल इतना कहा गया है कि जो शक्तियाँ संघ को नहीं दी गई है या राज्यों के लिए निषिद्ध नहीं की गई है, वे राज्यों के लिए सुरक्षित है। राज्यों को इन सीमाओं में रहते हुए अपना अपना अलग संविधान बनाने की आज्ञा है। नेक्स्ट, सीनेट में राज्यों को समान प्रतिनिधित्व। सीनेट अमेरिका का उच्च सदन है और उसमें प्रत्येक छोटे और बड़े राज्य को समान प्रतिनिधित्व दिया गया है। प्रत्येक राज्य को इसमें दो प्रतिनिधि भेजने का अधिकार दिया गया है। नेक्स्ट, द्वैत शासन। अमेरिका में द्वैत शासन है। देश में दो प्रकार के शासन है, एक तो केंद्रीय शासन, दूसरा राज्यों का शासन। केंद्रीय शासन की ही भांति राज्यों की पृथक कार्यपालिका, व्यवस्थापिका और न्यायपालिका है।
नेक्स्ट, संविधान संशोधन में राज्यों की भूमिका। अमेरिकी संविधान में संशोधन में राज्यों का महत्वपूर्ण हाथ होता है। संशोधन के लिए या तो तीन चौथाई राज्यों की सहमति आवश्यक है या कांग्रेस के दोनों सदनों के सदस्यों का अलग अलग तीन चौथाई बहुमत हो, होना चाहिए। नेक्स्ट, शक्तियों का वितरण। अमेरिका में संघ और राज्य की सरकारों को संविधान द्वारा पूर्ण मान्यता प्राप्त है। शक्तियों के वितरण में अमेरिका में उस सिद्धांत को काम में लाया गया है जिसे गणना व अवशेष का सिद्धांत कहा जाता है। शक्तियों के वितरण के बारे में संविधान में कहा गया है कि वे सब शक्तियाँ जो संविधान द्वारा संघ को प्रदान नहीं की गई तथा जो उसके द्वारा राज्यों के लिए निषिद्ध नहीं की गई है, क्रमशः राज्यों के लिए या जनता के लिए सुरक्षित है। संघ सरकार की शक्तियाँ गिना दी गई है तथा अवशिष्ट शक्तियाँ राज्यों की सरकारों को प्राप्त है। संघ सरकार की शक्तियाँ राष्ट्रीय महत्व के विषय संघीय सरकार के कार्य क्षेत्र में रखे गए हैं, जैसे करों की वसूल, वसूलियत, राष्ट्रीय सुरक्षा की व्यवस्था, विदेशों के साथ राज्यों में परस्पर उद्योग व व्यवसाय का संचालन, मुद्रा निर्माण आदि। संघ सरकार के लिए निषिद्ध शक्तियाँ, संविधान द्वारा कुछ शक्तियाँ संघीय सरकार के लिए विशेष रूप से निषिद्ध कर दी गई है। संघीय सरकार लोगों के बंदी प्रत्यक्षीकरण अधिकार पर रोक नहीं लगा सकती, उपाधियों का वितरण नहीं कर सकती, भाषण की स्वतंत्रता पर आघात नहीं कर सकती। राज्यों के लिए निषिद्ध शक्तियाँ, कुछ शक्तियाँ राज्यों की सरकारों के लिए निषिद्ध कर दी गई है। उदाहरण के लिए राज्यों को यह अधिकार नहीं है कि विदेशों के साथ संधि या समझौते कर सके, शांति के समय वे सेना या युद्धपोत नहीं रख सकते। राज्य कांग्रेस की सहमति के बिना अंतर्राज्यीय व्यापार या आयात या निर्यात शुल्क भी नहीं लगा सकते और समझौते अन्य आपस में समझौते भी नहीं कर सकते। इसके अतिरिक्त राज्य की सरकारें दास प्रथा नहीं रख सकती, न बंदी प्रत्यक्षीकरण, धर्म, विचार, अभिव्यक्ति व प्रेस संबंधी नागरिक अधिकारों का हनन भी नहीं कर सकती। इस तरह से अगर हम देखें तो अमेरिका में संघ एवं राज्य के बीच में शक्तियों का विभाजन कर दिया गया है और वहाँ अच्छे से संघात्मक शासन प्रणाली है, वो कार्य कर रही है। धन्यवाद।